अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कम्युनिकेशन स्किल mcm301 के लेसन नंबर 2011 के साथ आज का जो हमारा मेन टॉपिक है रिस्पॉन्डिंग क्वेश्चंस एंड आंसर के हवाले से है। Responding and question and answer से मुराद ये है कि अगर आपने जो स्पीच परफॉर्म की थी, जो कि हम पिछले चंद लेक्चर से पढ़ते आ रहे हैं स्पीच के ही टॉपिक के पे, कि अगर आप स्पीच जो है वो परफॉर्म करें, स्पीच परफॉर्म करने के बाद at the end of the speech आपकी ऑडियंस जो है वो आपसे किस तरह के और कौन से सवाल जो है वो करती है आपकी स्पीच से रिलेटेड, आपकी ऑडियंस के जहन में कौन से सवालात हैं जो आपसे पूछना चाह रही है और आपने उनका उनको जो है उनके क्वेश्चंस को रिस्पॉन्स कैसे करना है। Planning and experience enable speakers to anticipate most of what will occur during a presentation, and however no amount of planning or experience enable a presenter to predict or the to prepare for every possible questions. यानी कि प्लानिंग और एक्सपीरियंस से यहाँ ये मुराद है कि अगर आपको आपने प्लान किया हो या फिर आपके पास एक्सपीरियंस हो, फॉर एग्जांपल अगर लास्ट टाइम आपने स्पीच परफॉर्म की हो, यानी आपने पहले स्पीच परफॉर्म की हो और आपको इस बात का अंदाज़ा हो कि ऑडियंस किस तरह के सवालात करती है आपसे और आपने उनको रिस्पॉन्स की तरह से जो है वो करना है, तो यही कंसेप्ट है। प्लानिंग आपके पास होगी एंड एक्सपीरियंस आपका होगा, ठीक है, जिसकी मदद से आपको ये पता होगा कि आपने ऑडियंस के क्वेश्चंस को रिस्पॉन्स कैसे करना है, ठीक। नेक्स्ट जो हमारा है, the following four steps are essential to effective response, यानी अपनी ऑडियंस को रिस्पॉन्स करने के लिए हमारे पास चार तरह के इफ़ेक्टिव पॉइंट्स हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल लिसन के हवाले से है, डिसर्न, एफर्म एंड आंसर के हवाले से है। चलते हैं लिसन की तरफ, तो यहाँ पे है when someone from the audience speaks and the presenter is listening attentively the presenter should make focused. इस कॉन्सेप्ट को समझने से पहले मैं आपको सादा अल्फाज में बता दूं कि जब आप परफॉर्म कर रहे होते हैं तो अगर ऑडियंस जो है वो उस दौरान आपसे कोई क्वेश्चन कर ले, ठीक है, when someone from the audience speak, जब ऑडियंस से कोई बंदा आ, बोलता है and the presenter is listening, तो प्रेजेंटर जो स्पीच परफॉर्म कर रहा होता है पर्सन, उसको चाहिए कि वो जो जो ऑडियंस से पर्सन बोल रहा है या कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो उसको तवज्जो से उसकी उसके सवाल का जवाब दिया जाए। मेक फोकस्ड, यानी जो वो क्वेश्चन कर रहा है उसके क्वेश्चन को गौर से सुना जाए, फोकस से सुना जाए, ठीक है। Meaningful eye contact with the person who is talking, उस पर्सन के साथ जो कि ऑडियंस से ये सवाल पूछ रहा है या ऑडियंस पे बैठा हुआ ये सवाल पूछ रहा है, कोई भी सवाल पूछ रहा है, तो आप उसकी तरफ आई कॉन्टैक्ट रखें, यानी कि अपनी तवज्जो उनकी तरफ मरकूज़ रखें। Nod gently in a manner that suggested yes I hear you, यानी कि आप उनको ये शो करवाएं कि हम जो है वो आपको सुन रहे हैं। Lean forward slightly to visually convey interest, और आप उनके ये ज़ाहिर करें कि आप जो, जो वो बता रहे हैं आपको, आप उनकी बात जो है वो तवज्जो से सुन रहे हैं, इंटरेस्ट भी ले रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो यहाँ पे है discern from nature and intent of verbal feedback, यानी person who listen attentively is better able to discern the nature and intent of the feedback from the audience. Person who listen attentively is better, जो लोग आपको सुन रहे होते हैं आ, वो आ, जो है वो आपकी यानी जो आपके ऑडियंस होती है उसको आपकी जो आप प्रेजेंटेशन परफॉर्म कर रहे होते हैं, यानी ऑडियंस को प्रेजेंटर का नेचर का पता होता है और उनको जो जो ऑडियंस होती है उनको ये तवक्को होती है कि आगे जो ऑडियंस हमारे पास बैठी है, हमारी स्पीच सुन रही है हमारे सामने, वो हमें जो है वो फीडबैक भी प्रोवाइड करेगी। एफ एम द पर्सन से मुराद ये है a skillful response consist of two parts. आपने अगर अपनी ऑडियंस को रिस्पॉन्स करना है, क्योंकि हमारा जो लेक्चर है वो रिस्पॉन्स पे ही है, अगर आपने अपने जो है रिस्पॉन्स करना है अपनी ऑडियंस को तो उसके लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं? अफर्मेशन ज़रूरी है और आंसर ज़रूरी है। ज़ाहिर सी बात है आंसर तो आपने देना जो कि सिंपल है, जिस जिसको हमने आ, समझना नहीं है, बल्कि अफर्मेशन को जो हमने आ, इस कंसेप्ट को समझना है जो कि नेक्स्ट स्लाइड पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे है affirmation is expressed before starting an answer, यानी आप अपनी ऑडियंस को स्पीच जब आप कर लेते हैं तब आप अगर अपनी ऑडियंस को रिस्पॉन्स करना चाह रहे हैं, जो वो क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं, तो आप जो एक्सप्रेस करेंगे, जो उनको बताएंगे अपनी आंसर से पहले, जो आप मतलब सोचेंगे कि हमने इनको ये बताना है, तो वो आपकी क्या होगी, अफर्मेशन होगी, ठीक है। If the presenter know the people in a group, for example हम एज अ प्रिंट प्रेजेंटर हैं जो कि स्पीच को परफॉर्म कर रहे हैं और हमें इस बात का अंदाज़ा फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हो कि फ़लाँ पर्सन जो हमसे क्वेश्चन कर रहा है उसका फ़लाँ नाम है, यानी अगर नाम हो असलम, ठीक है, तो हम ये कहेंगे you make a good point Aslam, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है स्लाइड में एग्जाम्पल के through that's an interesting question, यानी ऑडियंस से अगर आप को, कोई पर्सन ऑडियंस से आपसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो आप कहेंगे you make a good point Aslam, यानी उसके नाम से पुकारेंगे, जो कि अफर्मेशन के कॉन्सेप्ट को क्लियर करता है।
नेक्स्ट है answer the question, comment or objection, यानी आपने आंसर करना है, रिस्पॉन्स करना है अपनी ऑडियंस को, अपनी ऑडियंस के उन तमाम तर सवालात को जो कि वो आपसे पूछना चाह रहे हैं। The characteristics of effective communication apply to the answering audience feedback. In other words, a presenter response should be a clear, correct, concise and well considered. यानी जब आप आंसर करें अपनी ऑडियंस को तो आप जो रिस्पॉन्स दें, जो आप आंसर करें अपनी ऑडियंस को, आपका आंसर, आपका रिस्पॉन्स ना सिर्फ क्लियर हो, ना सिर्फ करेक्ट हो, ना सिर्फ कंसाइज हो, बल्कि वेल कंसीडर्ड भी हो, यानी आपकी ऑडियंस उसकी समझ भी आसानी से आ रही हो। क्लियर से मुराद जो कि आप स्लाइड पे देख सकते हैं, क्लियर से मुराद ये है clear responses to the point, यानी आपने अगर ऑडियंस में से आ, आ, किसी पर्सन ने आपसे कोई क्वेश्चन पूछा है तो आप उसको टू दी पॉइंट जवाब देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है करेक्ट। आप जो आंसर दें वो तो आपने टू दी पॉइंट दिया, लेकिन आपका आंसर करेक्ट भी होना चाहिए। Answer should be both factually and ethically correct. आप जो सवाल जो ऑडियंस ने आपसे पूछा है, ऑडियंस में से किसी ने भी पूछा है, कोई भी किसी भी किस्म का सवाल पूछा है, आप उसको शॉर्टकट में बताएं और आपका सवाल का जवाब जो है वो करेक्ट होना चाहिए। उसके बाद है well considered. Responses to questions and comments should reflect consideration of the setting and interest and exception of the audience. Audience को ये तवक्को होती है कि आप ऑडियंस जो आपसे सवालात पूछ रही होती है आप उनको वेल मैनर में समझाएंगे, अच्छे तरीके से, अच्छे अंदाज से आप उनको बताएंगे। नेक्स्ट आ जाती हैं type of comment from the audience, यानी कौन कौन सी कमेंट्स, कौन कौन से फीडबैक, कौन कौन से क्वेश्चंस आपकी ऑडियंस आपसे पूछ सकती है। क्वेश्चंस और फीडबैक में थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है और फीडबैक जो है, जो आपने बता बताया होता है अपनी स्पीच में, वो एंड पे आपकी ऑडियंस बताई होती है कि आपने कितने अच्छे अंदाज में अपनी स्पीच को परफॉर्म किया था, जो कि फीडबैक कहलाती है। क्वेश्चन ये होता है कि ऑडियंस को अगर फॉर एग्जांपल हमने नया कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट करना था तो उस हवाले से हमने अपनी स्पीच परफॉर्म की, तो at the end of the speech हमारी ऑडियंस हमसे ये सवाल पूछ रही होती है कि हमने प्रोजेक्ट को बनाना है तो फ़लाँ फ़लाँ जगह पे कौन कौन सी इंफॉर्मेशन की ज़रूरत होगी, ठीक है। ये हमारे क्वेश्चन में से आ सकते हैं। और type of comment from audience से यही मुराद है कि आपकी ऑडियंस जो है वो किस तरह की कमेंट कर सकती है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन की बात नहीं हो रही, कमेंट की बात हो रही है कि आपकी ऑडियंस जो है वो आपको किस तरह से फीडबैक दे सकती है। यहाँ पे पॉइंट्स बताए हुए हैं। एग्रीमेंट, एग्रीमेंट से मुराद कि आपने जो स्पीच दी, फॉर एग्जांपल किसी नए प्रोजेक्ट को स्टार्ट करना था, उस हवाले से आपने स्पीच दी, क्या आपकी जो है ऑडियंस जो है वो आपसे एग्री करती है, जो कि फर्स्ट कॉन्सेप्ट को क्लियर करता है एग्रीमेंट के हवाले से। सेकंड है addition, addition and then objection. Addition में ये है कि आपकी ऑडियंस जो है जिसने आपकी स्पीच सुनी, वो कमेंट में एडिशन को से क्या मुराद कि वो एडिशनली आपसे जो है वो क्वेश्चन करना चाहती है, क्योंकि हमारा जो लेक्चर है वो रिस्पॉन्स पे वन भी है, जिसका मतलब है कि आपकी ऑडियंस आपसे क्वेश्चन भी कर सकती है। कमेंट और क्वेश्चन में यही फ़र्क है, कमेंट आपको फीडबैक मिल रहा होता है, यानी एग्रीमेंट मिल रही होती है, ठीक है। लास्ट पे है ऑब्जेक्शन। जब आपकी ऑडियंस आपसे एग्री हो सकती है तो कुछ ऐसे पर्सन भी हो सकते हैं जो कि आपसे एग्री ना करते हों, यानी ऑब्जेक्शन करते हों, ठीक। यानी जो आपने स्पीच में बताया तो हो सकता है कि उनको कोई कोई मसला हो रहा हो जिसकी वजह से वो ऑब्जेक्शन जो है वो ऑब्जेक्शन शो करवा रहे हों कि उनकी आपने जो स्पीच परफॉर्म किया एज अ प्रेजेंटर, आपकी ऑडियंस उससे एग्रीमेंट नहीं, एग्री नहीं है, ठीक है। कुछ ऑडियंस जो एग्री हैं वो एग्रीमेंट के कॉन्सेप्ट को क्लियर करती हैं और कुछ ऑडियंस जो कि आपकी स्पीच से एग्री नहीं है वो ऑब्जेक्शन को शो करती हैं। और ऐसी ऑडियंस जो कि आपकी स्पीच सुनने के बाद आपसे क्वेश्चन करना चाहती है, ना फीडबैक देना चाहती है, क्योंकि कमेंट नहीं दे रही वो आपको, उल्टा आपसे क्वेश्चंस कर रही हैं, तो वो आपके जो कॉन्सेप्ट है एडिशन उसको जो है वो क्लियर करती है इस कॉन्सेप्ट को। तो हमारा जो लेसन नंबर 21 का लास्ट टॉपिक यही था कि जब आप कोई भी स्पीच परफॉर्म कर रहे होते हैं तो आपकी ऑडियंस आपसे जो है वो इस तरह के सवालात पूछ सकती है, इस तरह की कमेंट दे सकती है, इस तरह के फीडबैक दे सकती है और आपने किस तरह से उनको रिप्लाई करना, अपनी ऑडियंस को आपने किस तरह से हैंडल करना है और ये आप कैसे कर सकते हैं। अगर आपने पहले कोई स्पीच परफॉर्म की हो तो आपके पास एक्सपीरियंस होता है, आपको ये प्लानिंग होती है आपके माइंड में कि हमने लास्ट टाइम भी अपनी ऑडियंस को इस तरह से रिस्पॉन्स किया था और इस दफ़ा हम हमारी ऑडियंस के इस तरह के क्वेश्चंस हो सकते हैं और हम उनको इस तरह से रिस्पॉन्स करेंगे, ठीक।